मकर राशिवालों जीवन को बदलने वाला खुश खबरी है दोस्तों ऐसा समय फिर दोबारा नहीं मिलेगा इसलिए इस समय को हाथ से जाने मत देना और इस वीडियो को देखोगे तभी इस वीडियो का पूरा लाब हुठा पाओगे वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे बातें हैं प्यार भक्त हैं सर्व प्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से सच्चे हरदय भाव से जै माता दी तीन बार लिख दीजिएगा माता रानी का सीधा आशीरवाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा यह वीडियो आपके जीवन में आने वाले अगले तीन दिनों में क्या-क्या परिवर्तन लेकर आने वाला है इस पर आधारित है दोस्तों यह वीडियो आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है इसलिए इसे अंत तक जरूर देखें क्योंकि यह आपकी किस्मत बदलने वाला है जो बातें हम आपको आज बताने जा रहे हैं वो आपको न केवल आपके जीवन में सफल बनाएंगी बलकि आपको उन बड़ी खुशियों तक ले जाएंगी जो अभी तक आपसे दूर थी देखिये दोस्तों अगले तीन दिन आपके जीवन में बे मिसाल बदलाव लेकर आ रहे हैं ये वो समय है जब मातारानी की कृपा आप पर बरसने वाली है इन दिनों आप जिस भी काम को हाथ मिलेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी अगर आपने कभी कोई सपना देखा है तो अब समय आ गया है जब वो पूरा होगा मातारानी का आशीरवाद आपके उपर है और यही कारण है कि आपके सारे काम सहजता से पूरे होंगे अब सवाल आता है आपको इन तीन दिनों में क्या करना चाहिए दोस्तों इन तीन दिनों में आपको अपने सभी महत्वपूर्ण कार्य पूरे कर लेने चाहिए अगर आपने कोई महत्वपूर्ण योजना बनाई है तो यह समय है उसे लागू करने का यह वो समय है जब आपके जीवन में स्थिर्ता और खुशहाली का आगमन होगा मातारानी आपके हर कदम पर मार्ग दर्शन करेंगी और आपको सही दिशा में ले जाएंगी आपके जीवन में आने वाली बाधाएं समाप्त होंगी और नई उर्जा के साथ आप अपने कार्यक्षेत्र में उंचाईयों को छुएंगे अगर आप व्यवसाएं में हैं तो नए अवसर आपके सामने आएंगे और अगर नौकरी पेशा हैं तो पदोन्नती या नया अवसर मिलने की संभावना है दोस्तों यह वो समय है जब आपको हर प्रकार की बाधाओं से मुक्ति मिलने वाली है और खुशियों का दौर शुरू होगा अब देखिए दोस्तों यह समय सिर्फ आपके कामकाज तक सीमित नहीं है आपके पारिवारिक जीवन में भी सुख शान्ति का आगमन होगा आपके रिष्टों में मधुर्ता आएगी और जिन लोगों से आपका मन मुटाव चल रहा था वो अब समाप्त हो जाएगा मातारानी की कृपा से आपके परिवार में भी खुशियों का माहौल बनेगा दोस्तों अब आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो आपको मातारानी की उपासना करनी चाहिए मातारानी का ध्यान करें, उन्हें गुलाब के फूल अर्पित करें और उनके चरणों में अपनी समस्याओं को रख दें आप देखेंगे कि आपकी सभी चिंताएं समाप्त हो जाएंगी इसके अलावा ध्यान रखें कि आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ समय बिताएं और उन्हें भी इन खुशियों का अनुभव कराएं दोस्तों, यह वीडियो इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि यह आपकी जीवन की दिशा बदल सकता है अगर आप इसे अंत तक देखेंगे, तो आपको वह सारी जानकारियां मिलेंगी जो आने वाले दिनों में आपको सफलता के शिखर तक ले जाएंगी इसलिए इसे देखना न भूलें इस वीडियो को लाइक करना न भूलें क्योंकि जितनी ज्यादा आप इस वीडियो को पसंद करेंगे उतनी ज्यादा सकारात्मक उर्जा आप तक पहुँचेगी अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें क्योंकि हम रोजाना आपके लिए ऐसे महत्वपूर्ण संदेश लेकर आते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके आप इन सभी संदेशों का हिस्सा बन सकते हैं और अपने जीवन को सफल बना सकते हैं दोस्टों मातारानी की कृपा से आपके जीवन में जो भी समस्याएं थी वो सब समाप्थ हो जाएंगी आपके चारों ओर सकारात्मक उर्जा का संचार होगा मातारानी का आशीरवाद आपको नए आयामों तक ले जाएगा और आपको अपार सफलता दिलाएगा इसलिए अपने जीवन में इस समय का भरपूर फाइदा उठाएं और माता रानी की आराधना में लीन रहें अंत में एक बार फिर याद दिलाना चाहूंगा कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें इसे लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें ताकि वे भी इस शुब समय का लाब हुठा सकें अगले तीन दिन आपके जीवन के सबसे महत्वपूर दिन हो सकते हैं और आप खुद देखेंगे कि मातारानी का आशीरवाद आपके जीवन को कैसे बदलता है अब जो बात हम आपको बताने जा रहे हैं वह बहुत ही महत्वपूर दोस्तों यह मातारानी कोई और नहीं बलकि नौ दिव्य शक्तियों का स्वरूप हैं जो नवरात्री से पहले आपको माला माल करने वाली हैं यह नौ शक्तियां आपके जीवन में आने वाले बड़े-बड़े बदलावों का संकेत दे रही हैं आपको यह समझना होगा कि इन नौ शक्तियों का आशीरवाद प्राप्त करना आपके जीवन को संपून रूप से बदल सकता है। मातारानी की कृपा से आप अगले कुछ दिनों में जो अनुभव करेंगे वह अद्भुत और चमतकारी होगा। इन दिव्य शक्तियों की आशीरवाद से आप देखेंगे कि आपके जीवन में कुछ विशेश संकेत प्रकट होने लगेंगे। ये संकेत आपको इस बात का आभास दिलाएंगे कि कुछ बहुत बड़ा और शुब होने वाला है। पहला संकेत आपको अपने आसपास के वातावरण में महसूस होगा। हो सकता है कि आप अचानक किसी विशेश सुगंध का अनुभव करें जैसे गुलाब या चंदन की सुगंध जो बिना किसी स्रोत के चारों और फैली हो। यह संकेत है कि माता रानी की कृपा आप पर हो रही है और दिव्य शक्तियां आपके आसपास हैं। यह सुगंध माता रानी की उपस्थिती का संकेत है और इसका मतलब है कि अब आपकी किस्मत बदलने वाली है। आप जल्द ही किसी बड़े वित्तिय लाब या किसी बड़ी सफलता की ओर अग्रसर होंगे। दूसरा संकेत आपको स्वप्न में मिलेगा। अगर आप सपने में देवी माता की कोई जहलक देखते हैं या फिर आपको कोई चमतकारी द्रिश्य दिखाई देता है, तो समझ लें कि माता रानी आपको धन धान्य से संपन्न करने वाली है। सपनों में आपको धन, आभूशन या सोने चांदी की चीजें दिखाई दे सकती हैं, जो इस बात का प्रतीक हैं कि आपको जल्द ही वित्तिय उन्नति प्राप्त होने वाली है। यह दिव्य शक्तियों का संकेत है कि आपके जीवन में कोई बड़ा बदलाव आ रहा है। तीसरा संकेत आपके जीवन में किसी ऐसे व्यक्ति के माध्यम से आ सकता है, जिससे आप लंबे समय से संपर्क में नहीं थे। यह व्यक्ति अचानक आपके जीवन में प्रवेश करेगा और आपके लिए खुशियों का संदेश लेकर आएगा। हो सकता है कि यह व्यक्ति आपको किसी नए अवसर या व्यापारिक सांजेदारी का प्रस्ताव दे, जिससे आपको बड़ा लाब हो। माता रानी की कृपा से यह व्यक्ति आपकी आर्थिक स्थिती को सुधारने में मदद करेगा और आपके जीवन में स्थिर्ता लाएगा। चौथा, संकेत, आपके घर में किसी विशेश धार्मिक या आध्यात्मिक घटना के रूप में प्रकट होगा। हो सकता है कि आपके घर के पास कोई धार्मिक उत्सव या पूजा अर्चना का आयोजन हो, जिसमें आपकी भागीदारी आवश्यक हो। इस आयोजन के दौरान आपको कुछ विशेश अनुभव हो सकता है, जैसे कि माता रानी की कृपा से किसी विशेश आशीरवाद का अनुभव करना। यह संकेत है कि आपके घर में धन, सुख और सम्रिध्य का आगमन होने वाला है। माता रानी का आशीरवाद आपके घर पर सदैव बना रहेगा। पांचवा संकेत आपके व्यवसाय या नौकरी से संबंधित हो सकता है। अगर आप किसी महत्वपूर्ण परियोजना पर काम कर रहे हैं, तो अचानक से उसमें आपको अप्रत्याशित सफलता मिल सकती है। यह माता रानी की कृपा का परिणाम होगा, जिससे आपकी प्रतिष्ठा और आर्थिक स्थिती में सुधार होगा। अगर आप नई नौकरी की तलाश में हैं, तो आपको एक ऐसा प्रस्ताव मिल सकता है, जो आपके करियर को एक नई दिशा देगा। यह प्रस्ताव आपके लिए जीवन में बड़ा बदलाव लाएगा। अब बात करते हैं खुशखबरी की, जो मातारानी की क्रिपा से आपके जीवन में दस्तक देने वाली है। सबसे पहले मातारानी आपको धन धान्य से माला माल करेंगी। आप देखेंगे कि जिस वित्तीय समस्या से आप लंबे समय से जूझ रहे थे, वह अब समाप्त हो जाएगी। आपको कहीं से अचानक धन की प्राप्ती हो सकती है, चाहे वह किसी पुराने निवेश का लाब ह या फिर किसी नई योजना का अप्रत्याशित लाब। मातारानी की कृपा से आपके बैंक खाते में धन की वृद्धि होगी और आप आर्थिक रूप से सशक्त बनेंगे। मातारानी की दूसरी खुश्खबरी यह होगी कि आपके परिवार में सुख शान्ती का वास होगा जिन रिष्टों में दरार आ चुकी थी वे फिर से जुडेंगे। परिवार के सदस्य एक दूसरे के साथ प्रेम और सौहार्द्र से रहेंगे। परिवार में किसी धार्मिक अनुष्ठान या पूजा का आयोजन हो सकता है जिससे घर के वातावरण में सकारात्मक उर्जा का संचार होगा। यह मातारानी की कृपा का परिणाम होगा जिससे आपके पारिवारिक जीवन में खुशियों का सागर बहने लगेगा। अब बात करते हैं चमतकारों की जो मातारानी आपके जीवन में करने वाली हैं। पहला चमतकार यह होगा कि आपके जीवन में अचा क्रिपा से आपको ऐसे अवसर मिलेंगे जो आपकी अपेक्षाओं से कहीं अधिक होंगे। आप देखेंगे कि जिन कामों को पूरा करने में आपको सालों लग गए होते वे अब कुछ ही दिनों में पूरे हो जाएंगे। दूसरा चमतकार आपके स्वास्थि से संबंधित हो मातारानी की कृपा से आपके शरीर में नई उर्जा का संचार होगा और आप पूरी तरह से स्वस्थ और उर्जावान महसूस करेंगे। तीसरा चमतकार यह होगा कि आपकी आध्यात्मिक उन्नती होगी। आप मातारानी की भक्ति में और अधिक लीन हो जाएंगे और उनक ध्यात्मिक उन्नती आपको मानसिक शान्ती और आंतरिक संतोष प्रदान करेगी जिससे आपका जीवन और भी सफल और सार्थक बनेगा। तो दोस्तों यह नौ दिव्य शक्तियां आपको नवरात्री से पहले ही माला माल करने वाली हैं। आपको यह संकेत और चमतकार अनुभव होंगे और मातारानी की कृपा से आपके जीवन में खुशियों का आगमन होगा। अब समय आ गया है कि आप मातारानी की उपासना में और भी मन से जुट जाएं। क्योंकि उनका आशीरवाद ही आपको वह सब कुछ दिलाएगा जिसकी आपने कभी कामना की थी। आप बहुत किस्मत वाले हैं जो आपको एक नहीं बलकि नौ शक्तियों का आशीरवाद प्राप्त हुआ है। जी हाँ प्यारे दोस्तों आपने बिलकुल सही है ना। प्यारे दोस्तों ऐसा हर किसी का नसीब नहीं होता है। हर किसी के साथ ऐसी बड़ी घटना नहीं होती है जो आपके साथ हो रहा है। प्यारे दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि आपको दो गुप्त संदेश मिल रहे हैं। इन्हें नौ शक्तियों के द्वारा आपके पिछले कर्मों का ही या तो फल है, जो हाँ, यदि आपको लगता है कि आपके अच्छे कर्मों का फल आपको मिलता ही नहीं है, तो अब आपको इससे बहतर क्या चाहिए? अब आपका जीवन बदलने वाला है. अब तक का एक ही रुपयों के लिए तरसे, आप प्यार के लिए तडप है. आप विश्वास को प्र प्यारे दोस्तों, आपको लगता है कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा. अब जो आप कर रहे हैं, वे बिल्कुल सही है. लेकिन इसका परिणाम, विप्रीत, ही आपको प्राप्त हो रहा है. प्यारे दोस्तों, आप इस समय देखा जाइए, तो किसी बात को लेकर बहुत ही ज्यादा परेशान है. किसी का मतलब यानि कि दो ऐसी बाते हैं, जिनके लिए आप बहुत ही परेशान है. आप दुविधा में हैं, आप स्पष्ट नहीं हो पा रहे हैं कि इन में आप क्या करें, क्या ना करें. प्यारे दोस्तों, आपको कैसे सफलता मिले? इन कारियों में आप यह सारी बातों को लेकर बहुत चिंतित हैं. अचानक ही कुछ ऐसी ऐसी बातें सामने आ रही हैं, जिन पर आपको यकीन कर पाना भी मुश्किल हो जा रहा है. दोस्त, अब ऐसा होने वाला है. प्यारे दोस्तों, अब आपके आँखों से ही आंसु निकल पड़ेंगे, लेकिन या आँखों से आंसु निकला, आप सब दुख का नहीं, बलकि खुशियों का हो. जी हाँ प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना. अब तक तो आपकी आँखों से जितने आंसु निकले हैं, वे सभी दुख के आंसु निकले हैं. खुशियों के आंसु क्या होते हैं? अब यह आप देखने वाले हैं. जी हाँ, प्यारे दोस्तों, जब आपको यदु गुप्त संदेश बताएंगे, तो आप खुशी से नाच पड़ें क्योंकि ऐसा बड़ा गुप्त संदेश ही है, जिसे सुनकर किसी को भी खुशी होगी ही होगी. प्यारे दोस्तों, आपने अब तक अपने जीवन में जो भी उम्मीदें की हैं, जिनसे भी उम्मीदें की हैं, हमेशा वह चीजें ही आपको धोखा देती रही हैं. यह बात आ बड़े बड़े आपने चुनोतियों को हराया है, तब जाकर आज आप यहां तक पहुँच पाएं हैं. जी हाँ प्यारे दोस्तों, लेकिन अब आपका सभी बिगड़े काम बन जाएगा, जो आपको हम यह दो गुप्त संदेश बताएंगे. वह गुड़ू गुप्त संद गुप्त रखें. गुप्त रखी तो, प्यारे दोस्तों, बेहतर होगा. प्यारे दोस्तों, आपका यह जो समय है, वे आपके लिए इतना ज्यादा खास है, कि आपने कभी कल्पना भी नहीं किया होगा, कि नौ-नौ देवियों ने भी आपको यह दो गुप्त संदेश जा है. तो सोचो, आप यह कितना महत्वपूर्ण हो सकता है. जी हाँ, प्यारे दोस्तों, आप अपने जीवन में लोगों के प्रती बहुत ही ज्यादा धोखे खाए हैं, जिनमें की अपने ही कुछ शामिल हैं, जो आपसे देखा जाए. उम्र में तो बड़े हैं, लेकिन क यक्ति को नजर आ रहा है. लेकिन आपके जीवन में असल परेशानी क्या है? या आप यह जानते हैं और यह नौशक्तियां भी जानती हैं? जी हाँ, प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना. तो आईए प्यारे दोस्तों, हम बिना देर किये हुए, अब जान लेते हैं कि नौशक्तियों ने आपको वो कौन से दो गुप्त संदेश दिये हैं, जिन्हें जानकर अचानक आपके ही होश उड़ जाएंगे और खुशी से नाच पड़ेंगे. प्यारे दोस्तों, बहुत ही लंबे समय के बाद अब आपके चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान आ के साथ कमेंट बॉक्स में जय हो मा ब्रह्मचारिनी की जय माता दी जिसने जरूर लिखिये. माता ब्रह्मचारिनी की कृपा से ही आपके जीवन की हर खुशियां आपको प्राप्त होगी. आपकी जिन्दगी घी के जो भी तकली है, जो भी दुख है वह सब 24 घंटे के प्यारे दोस्तों जी, मैं ये दो गुप्त संदेश आपको मिल रहे हैं. पहला, जो गुप्त संदेश है, ध्यान रखें कि इन बातों को अपनों से बाहर ना जाने दें. यानि कि चार दीवारी के अंदर ही रखे बाहर वाले व्यक्ति को इस बारे में ना बताएं. नहीं से आपको धन लाब के रास्ते नजर आने वाले हैं. जी हाँ, प्यारे दोस्तों, आप अपने जीवन में पैसों को लेकर हमेशा से पर परेशान रहे हैं. यदि आप युवा हैं, तो आपको बता दें कि अचानक किसी अच्छे रोजगार की प्राप्ती आपको होने वाली ह जी हाँ, प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना. आप यदि कोई भी काम कर रहे हैं और आपको धन प्राप्ती की उम्मीदें हैं, तो आपकी यह उम्मीदें अवश्य पूरी होंगी. पैसों की कमी के कारण जो कार्य आपके रुके हैं कि पूरे होंगे. प्यारे दोस्तों, यह रहा आपका पहला गुप्त संदेश जो आपको धन से जुड़े मामलों में खुशियां देगा, प्यारे दोस्तों. वहीं दूसरा जो गुप्त संदेश इन नौ शक्तियों के द्वारा आपको प्राप्त हो रहा है. वह प्यारे दोस्तों, आपने यदि पिछले दो साल से किसी इच्छा को पूरा करने के लिए भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं. जी हाँ प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसी अ अब आपको वह मिलेगा जो आपने प्रार्थना करके भगवान से मांगा है. जी हाँ प्यारे दोस्तों, कहने का अर्थ है कि आपकी कोई एक बड़ी मनोकामना पूरी होने का समय आ गया है, अब आपके इंतजार की घड़ी समाप्त होने वाली है तो जल्द ही, यानि कि ये दो गुप्त संदेश बहुत ही ज्यादा पसंद आए होंगे. प्यारे दोस्तों, ये समय कुछ लोगों के लिए कुछ उतार चड़ाव से भरा हो सकता है, क्योंकि इस दोरान कुछ लोगों को पेट से संबंधित कोई समस्या परेशान कर सकती है, जिसे लेकर आप थोड आशाजनक सूचना सुनने को मिल सकती है. प्यारे दोस्तों, हो सकता है, किसी के स्वास्थे में कोई समस्या हो. यदि आप से कोई व्यक्ती उधार लेने आता है, तो सावधान हो जाए. आप उन्हें किसी भी प्रकार का कोई उधार ना दे. नहीं तो प्यारे दोस्तों, आ आपको वह पैसा कभी नहीं मिलेगा। यदि आपके घर में संतान है, आपकी तो आपसे वह किसी चीज की फर्माईश कर सकती है, जिसे आप पूरा करने की पूरी कोशिशें भी करने वाले हैं। यदि आपने अपनी कोई ऐसी बातें जो छुपा कर अपने परिवार वालों से रखी हुई थी, तो प्यारे दोस्तों, इस दोरान आपकी छुपी हुई बातें परिवार के सदस्यों के सामने आ सकती हैं। दोस्ती ध्यान देने वाली बात ये है, कि आप इस समय किसी भी व्यक्ति को बिना मांगे, कोई भी सलाह न दे। नहीं तो वे व्यक्ति आपको ही भरा बुरा बोल देगा, जिसकी वजह से आपका मन दुखी हो सकता है। इस दोरान संतान से आपको अपने मन की बातों को कहने का मौका भी मिलने वाला है। वहीं यदि आप किसी नए काम की शुरुआत कर करना चाहते हैं, तो आप कर सकते हैं। यह समय आपके लिए उक्सान हो सकता है, आपके कार्यक्षेत्र पर या के अडोस-पडोस में किसी के भी वाद विवाद में पढ़ने से बचे नहीं। तो यह वाद विवाद में पढ़ना आपके लिए ही मुसीबत खड़ी कर सकता है। जरजर समय रहने वाला है, इन आप अपने किसी मित्र से अनबन कर सकते हैं, यानि कि कोई विवाद कर सकते हैं, वहीं कुछ लोग अपने मित्रों के साथ किसी पार्टी को करने की योजना बना सकते हैं, किसी पुराने मित्र से मिलने जुलने उनके घर पर जा सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यह समय रहने वाला है, आने वाले समय मे आप कहीं यात्रा पर पिकनिक की तरह से घूमने जाने का कोई प्लान बना सकते हैं। इस दौरान यदि आपके आसपास कोई नई समस्या आती है तो आप धैर्य बनाई रखें। क्योंकि उन समस्याओं से जल्द ही आपको छुटकारा भी मिलेगा। यदि आप साजिध ही में व्यापार करते हैं तो प्यारे दोस्तों ऐसे में आपको बता दें कि उनमें लाब होगा। लेकिन यह आप किसी और को साजेदार बना रहे हैं। प्यारे दोस्तों, वहाँ पर थोड़ा नुकसान होने के आसार है। यह मैं आपको कुछ दिनों में ही लेकर जा सकता है। प्यारे दोस्तों, जहां पर आपको मन की शान्ती मिलेगी, इस दौरान आपके धन-धान्य की वृद्धी होगी, लेकिन मन में किसी बात को लेकर कुछ नहीं हो सकती है, जिसके कारण परिवार के सदस्य से भी आपकी कुल खपत होने के आसार है। यह जो समय रहने वाला है, इनमें यदि आपकी संतान बहुत छोटी है, यानि कि अभी उनकी उम्र लगभग एक से दो साल की है, तो प्यारे दोस्तों, उनके शारीरिक कष्ट कोई परेशान कर सकती है। इस दोरान किसी भी मामले में डील बिल्कुल ना दे, नहीं तो वह सदस्य या बाद में गंभीर बीमारी का रूप ले सकती है। योजना में रहने वाला है, वे आपको मान सम्मान भी दिलाएगा। आपकी आए के नए स्रोत भी आपको प्राप्त होंगे और आप अपनी आए को बढ़ाने में काम्याबी भी हासिल करेंगे, जिसकी वजह से आपकी आर्थिक स्थिती भी मजबूत हो जाएगी। यदि आप कहीं यात्रा पर जाने की कोई तैयारी की है और वह भी अपने वाहन के द्वारा, तो प्यारे दोस्तों उसमें आपको वाहन बहुत ही सावधानी के साथ चलाना होगा। ट्रैफिक नियम का पूरा पालन करें, नहीं तो आपके उपर चालान कट सकता है, जो आपको पडोसी मेवे डाल सकता है। प्यारे दोस्तों इस बात का ध्यान दें और लंबी दूरी की यात्रा पर जाने से पहले, आप वाहन का सही तरीके से देख रेख करके, हिंदी के लिए अन्यत्था बीच रास्ते में आपका वाहन खराब भी, प्यारे दोस्तों उसी के साथ आपको बता दें, कि जो जातक नौकरी पेशा है, उन लोगों के जीवन में कुछ खास हो सकता है, उनके पद में उन्नती मिल सकता है। आपका यह जो समय है वह काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। यदि आपको आपके आफिस में कोई लक्ष्य मिलेगा, कोई टार्गेट पूरा करना होगा, त इसमें आप सफल होंगे, तो आपको लेकर लोग बहुत ही आपकी बातें करने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, इस समय आपके अंदर आत्म विश्वास भरपूर मात्रा में रहेगा, जिसके वजह से आप किसी भी कार्य को बहुत ही आसानी से करके आगे बढ़ने में काम्या दिया था, तो आपका उधार दिया हुआ धन, अब आपको वापस लेल, जिसके वजह से आर्थिक स्थिती मजबूत हो जाएगी। इस दोरान आपको किसी कार्य में सफलता मिलने वाली है प्यारे दोस्तों। इस दोरान यदि आप कोई कार्य करने जा रहे हैं, तो आपको क कोई भी बड़े कार्य में अपने घर वालों की सलाह जरूर ले लेनी चाहिए। यदि आप घर वालों के सलाह पर चलेंगे, तो आपकी कई सारी बड़ी मुश्किलें भी हल हो जाएंगी।